वेलकम बेक टो दे समाजिक गुरू चैनल आजम करने जा रहे हैं क्लास 6 की मास की कॉंपिजेंसी एन्हेंस्वेंट प्लान की वीकली प्राक्टिस शीट नंबर 9 तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बढ़ उससे पहले अगर चैनल पे नहीं आए हैं तो चैनल को पड़ा- इन दे ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर ठीक है तो ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर जी है वो क्या होता है 4 x 9 लिख दोगे ठीक है तो 100s place पर जो है वो 9 है तो इसका place value बताना है ठीक है तो place value क्या हो जाएगा 9 आ जाएगा और ये दोनों 0 बन जाएगे तो क्या आ जाएगा 900 ठीक है इसके बाद अगला question है if the product of 2 number is 1083 अगर 2 number है उसमें से एक number आपको 19 दिया गया है ठीक है दो number को multiply किया गया है तो answer आया है 1083 तो second number जो है वो find out करना है तो x जो है वो 1083 19 multiply हो रहा है दूसरी side जाकी क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे इसकी cutting हो जाएगी तो ही cutting होगी क्या जाएगा 57 ठीक है यानि कि 4th option जो है वो correct है अगरा question है write the number represented by the given abacus in words तो इसको जो है वो अपने words में लिखना है तो कितने है 1000 के place पर 3 है यह कितने beads है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 है ठीक है यहाँ पर भी 9 है यह भी 9 है तो 3999 है जो कि 1st option है ठीक है question number 4 है in a cricket ground total number of children man and woman is total जो है मतलब बच्चे है ना इसके लावा जो है वो आदमी मिलाकर जो वोमेन है तीनो को मिलाकर जह है 32,456 है अगर 14,657 है वो men or women men है और women जो है वो 11,289 है बच्चे कितने है वो फाइंड आउट करने है तो सबसे पहले men or women जो है वो फाइंड आउट कर लेते हैं कि total कितने है ठीक है 14,657 है यहां पर जो women है वो कितने है 11,289 इंको प्लस कर देंगे ठीक है 7,9 जो है वो कितना हो जाएगा तो वो हो जाएगा आपके पास 16 ठीक है यहां पे 6 लिख दिया 1 केरी हो जाएगा 8 प्लस 1,995 14 हो जाएगा 6,7,8,1,9 4 प्लस 1,5 1 प्लस 1,2 इतने हो गए men और women को मिला कर अब total जो है वो कितने है population कहलो इसको 32,456 है और यहां पर जो है वो 25,946 है वो men और women मिला के है तो बच्चे फांड़ाओट करने हमने कितने हैं इन दोनों को माइनस कर दोगे 6 में से 6 माइनस करोगे 0,5 में से 4 माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा 1 ठीक है फिर यह हो जाएगा आपके पास यह हो जाएगा आपके पास अगला कुछिशन है Find the correct expanded form of number तो expanded form जो है इसका बनाना है ठीक है तो क्या हो जाएगा 8 कितने हैं डिजिट बाद में 1,2,3,4,5 यह पर 5,0 लग जाएगा 2,3,4,5 उसके बाद 7 है 7 के बाद कितने डिजिट है 4 तो 4 जिरो लग जाएगे फिर आगया 2 2 के बाद कितने डिजिट है एक डिजिट है और 3 ठीक है तो यह हमारा का sponsor option है यहाँ पर 4 है यह कितने 0 है 1,2,3,4,5 ठीक है तो fourth option जो है वो बेटा correct होगा हमारा ठीक है 1,2,3,4,5 यह ठीक है इसके बाद जो है अगला question जो है वो हमसे क्या पूछा गया है वो हमसे क्या पूछा गया है वो हमसे क्या पूछा गया है which is the smallest 5-digit number made up of the smallest 5-digit number बनाना है जीरो से start नहीं करेंगे नहीं तो यह 4-digit का number बन जाएगा है किसी भी number के आगे जो है which is the greatest negative integer तो सबसे बड़ा negative integer जो है वो कौन सा होता है तो वो होता है minus 1 चीक है इसके बाद आजाता है fill in the blanks with appropriate symbol तो fill in the blanks 0 या minus line तो कौन सा जो है वो sign put करोगे 0 जो है वो greater है ठीक है तो first option जो है वो correct है इसके बाद है which point on the number line represent the number minus 2 minus 2 जो हो कौन सा जो है वो number represent कर रहा है यह minus 5 है minus 4 हो जाएगा minus 3 minus 2 minus 1 तो minus 2 जो हो D से represent हो रहा है ठीक है तो third option जो है वो correct है अगला question है how many integers are there between 0 and 5 0 और 5 के बीच में जो है वो कितने integers हैं तो देखो 1, 2, 3, 4 तो कितने integers आ गए 4 ठीक है तो third option जो है वो correct है इसके बाद अगला question है on adding 6 to a number we get 0 find the number तो जो है कोई number है हमारे पास उसमें जब 6 add किया जाता है तो हमें 0 मिल रहा है ठीक है तो क्या होगा यह x is equal to plus 6 जब दूसरी set जाएगा तो minus 6 हो जाएगा है तो minus 6 जो हो जाएगा यानि कि जब 6 में आप जह हो minus 6 plus करोगे तो answer जो हो 0 जाएगा क्यों कि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा 6 माइनस 6 जो हो जाता है इसके बाद बेटा next question है which of the following option is represented by the given number line तो कौन सा option जह हो यह show कर रहा है तो 0 से start हुआ है 0 से पहले minus 4 पे आए है माइनस 4 हो गया उसके बाद 2 जो हो हम right side गए है तो प्लस हो जाएगा ठीक है प्लस में 2 गए है 2 steps में हम move किया है तो माइनस 4 प्लस 2 जो हो इसका answer हो जाएगा ठीक है अगला question है माइनस 4 में क्या add किया जाए ठीक है फिर माइनस 1 है जो कि यह 0 बन जाए ठीक है तो माइनस माइनस प्लस होता है तो साइन माइनस करा जाएगा यह माइनस 5 हो जाएगा अब माइनस 5 में क्या जोड़ें कि यह 0 बन जाएगा तो प्लस 5 जोड़ेंगे तभी तो plus minus minus होके यह 0 के इकवल हो जाएगा है तो 5 जो है इसका answer हो जाएगा अगला question है find the number whose sum is minus 17 minus 17 इसमे से किसका sum होगा तो देखो यह 10 plus minus minus 7 हो जाएगा तो यह तो 3 आ जाएगा minus minus plus हो जाता है इसको plus करोंगे तो यह minus 17 आएगा तो यह विल्कुल सही है ठीक है अगला question है in which of the following option numbers are in ascending order ascending order में किसमे वो दिया गया है number तो fourth option correct है सबसे पहले minus 2 आया फिर minus 1 आया 0 और फिर 4 ठीक है तो बच्चों यह video हो जाती है हमारी यही पे खत्म है कोई डाउट है आपको तो comment section ने question कीजिये reply करने की पूरी कोशिश करोंगी thank you very much and all the best for your test bye bye